बिहार में अब स्कूलों के साथ यूनिवर्सिटी और कॉलेज में टीचरों की कमी जल्द ही दूर होने वाली है। राज्य के अंदर अब जल्द ही असिस्टेंट प्रोफेसर की बड़े पैमाने पर नियुक्ति होने वाली है। इसके तहत प्रदेश के सभी विश्वविद्यालयों और कॉलेजों को नए शिक्षक मिलेंगे। यह मामला पिछले तीन साल से लटका हुआ था, लेकिन अब शिक्षा विभाग से बैकलॉग और खुली रिक्तियों का ब्यौरा बिहार विश्वविद्यालय सेवा आयोग को दे दिया है, जिसके बाद आयोग ने असिस्टेंट प्रोफेसर नियुक्ति को लेकर नोटिस जारी किया है। दरअसल बिहार के यूनिवर्सिटी और कॉलेजों को जल्द ही नए असिस्टेंट प्रोफेसर मिलेंगे, क्योंकि सूबे में इकतालीस हजार आठ असिस्टेंट प्रोफेसर की नियुक्ति होने वाली है। इसको लेकर शिक्षा विभाग ने बिहार विश्वविद्यालय सेवा आयोग को असिस्टेंट प्रोफेसर के बैकलॉग और खुली रिक्तियों का विवरण भेज दिया है, जिसके तहत अब कुल रिक्तियां इकतालीस हजार आठ पद हैं। इसमें तैंतीस हजार तिरपन चालू और सात सौ पचपन बैकलॉग रिक्तियां हैं। जानकारी हो कि पिछले दफा ही हाई कोर्ट ने शिक्षा विभाग को चालू और बैकलॉग की रिक्तियां अलग-अलग बताने को कहा था, जिसके बाद दोनों अलग-अलग बताए गए हैं। वहीं असिस्टेंट प्रोफेसर नियुक्ति मामले में बिहार विश्वविद्यालय सेवा आयोग ने नोटिस जारी कर बताया है कि शिक्षा विभाग की ओर से प्राप्त अधियाचना के आधार पर आयोग ने नियमित विषयवार और विश्वविद्यालयवार शिक्षकों की रिक्तियां का विज्ञापन निकाला था। इसके तहत बावन विषयों के लिए कुल छियालीस हजार अड़तीस रिक्तियां थी। इसमें से सत्ताईस विषयों के लिए चयन प्रक्रिया पूरी की जा चुकी है और आयोग ने विभाग को इसकी अनुशंसा भी भेज दी है। इसके साथ ही इस नोटिस में आयोग ने यह भी बताया है कि अब बचे हुए विषयों का संशोधित विषयवार बैकलॉग सहित रिक्तियों का ब्यौरा शिक्षा विभाग की ओर से मिल गया है। सत्ताईस विषयों का विषयवार ब्यौरा रोस्टर क्लियरेंस के साथ आयोग को भेजा गया है और असिस्टेंट प्रोफेसर के पद के लिए साक्षात्कार की प्रक्रिया शुरू करने को कहा गया है। हाई कोर्ट ने आदेश पारित होने के बाद ही विषयवार असिस्टेंट प्रोफेसरों की नियुक्ति प्रक्रिया शुरू की जाएगी। आपको बताते चले कि इस नियुक्ति के लिए कोई नया आवेदन नहीं लिया जाएगा। पहले से जो आवेदन आए हुए हैं केवल उसी पर विचार होगा। इससे पहले पटना हाई कोर्ट में आरक्षण को लेकर दी गई एक याचिका के कारण नियुक्ति प्रक्रिया पर रोक लगाई गई थी। इसके बाद कोर्ट ने शिक्षा विभाग से जवाब मांगा था। इस पर विभाग ने बताया था कि कुल रिक्तियों में ही बैकलॉग की रिक्तियां समाहित है। इसी पर कोर्ट ने विभाग को रिक्तियां अलग-अलग कर बताने को कहा गया था। एक बार फिर से आपको बताते चले कि बिहार के विश्वविद्यालयों और कॉलेज को जल्द ही नए असिस्टेंट प्रोफेसर मिलेंगे, क्योंकि प्रदेश भर में इकतालीस हजार आठ असिस्टेंट प्रोफेसर की नियुक्ति होने वाली है। दरअसल शिक्षा विभाग ने बिहार विश्वविद्यालय सेवा आयोग को असिस्टेंट प्रोफेसर के बैकलॉग को खुली रिक्तियों का विवरण भेजा दिया है। इसके तहत अब कुल रिक्तियां इकतालीस हजार आठ है। इसमें तैंतीस हजार तिरपन चालू और सात सौ पचपन बैकलॉग रिक्तियां हैं। मालूम हो कि हाई कोर्ट ने शिक्षा विभाग को चालू और बैकलॉग रिक्तियां अलग-अलग बताने को कहा था।